अपने Communication Skills डेवलप करना है तो स्पीच इंप्रूव करो। आज के वीडियो में हम Speech Development करने के बारे में बात करेंगे, जो हमने कल क्लास में प्रैक्टिस किया। सबसे पहले आपको समझना होगा कि स्पीच और pronunciation का आपकी communication पर कितना बड़ा असर होता है। जब आप स्पष्ट और आत्मविश्वास से बोलते हैं तो आपकी सुनने वाली आपकी बातें आसानी से समझ सकती है। स्पष्टता communication से शुरू करते हैं। जब आप अपनी बातें समझदारी से रखते हैं तो न सिर्फ आपका मैसेज इफेक्टिवली कन्वे होता है, बल्कि ऑडियंस का अटेंशन भी आपकी तरफ होता है। अब बात करते हैं कैरेक्टर authenticity की। सही pronunciation से आपके कैरेक्टर का बैकग्राउंड और पर्सनैलिटी समझना आसान होता है। अगर आप किसी स्पेसिफिक एक्सेंट या स्टाइल से बात करते हैं तो ये आपके कैरेक्टर को ज्यादा बिलीवेबल बनाता है। Emotional इंपैक्ट भी यहाँ इंपॉर्टेंट है। जब आप अपने डायलॉग को सही तरीके से प्रोनाउंस करते हैं तो उसका emotional वेट भी बढ़ जाता है। इसीलिए आपको अपनी आर्टिकुलेशन पर फोकस करना चाहिए। चलिए अब कुछ एक्सरसाइजेस देखते हैं जो आपकी स्पीच और pronunciation को इंप्रूव करने में मदद कर सकती हैं। Vocal warm-ups, humming से शुरू करें, फिर lip trills करके अपने vocal cords को वार्म अप करें। आर्टिकुलेशन ड्रिल्स, टंग ट्विस्टर्स को प्रैक्टिस करें, जैसे she sells sea shells by the sea shore. Reading aloud, किसी प्ले या बुक का पैसेज लें और लाउड पढ़ें। क्लैरिटी और pronunciation पर फोकस करते हुए मिरर के सामने खड़े होकर अपने माउथ मूवमेंट्स को ऑब्जर्व करें। Breath control exercises, deep breathing से शुरू करें और सस्टेन्ड साउंड्स पर फोकस करें। इसके बाद अपने मेंटोर्स के साथ प्रैक्टिस सेशंस ऑर्गेनाइज करें और फीडबैक लें। तो स्पीच और pronunciation का इंपॉर्टेंस समझना जरूरी है। इन स्किल्स पर ध्यान देकर आप अपने Communication Skills को बहुत एनहांस कर सकते हैं। तो आज से प्रैक्टिस शुरू करें और अपनी जर्नी को ट्रांसफॉर्म करें। कोई सवाल हो तो अपने कमेंट्स शेयर करें और एडवांस टिप्स के लिए हमें फॉलो करें।